हमने कितनी बार देखा होगा कि एक अभिनेता द्वारा अस्वीकार की गई फ़िल्म को दूसरे द्वारा साइन किया गया, जो बाद में बॉक्स ऑफ़िस पर बड़ी सफल हुई और ब्लॉकबस्टर बन गई। आदिपुरुष स्टार prabhash को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है और इन दिनों उनका नाम सुपर ट्रेंडिंग है क्योंकि फ़िल्म को लोगों ने नकार दिया है। साहो और राधे श्याम के दौरान भी दर्शकों को इम्प्रेस करने में सफल नहीं हुए, लेकिन जिस तरह से अब उनकी आलोचना हो रही है, वैसे शायद ही उन्होंने अब तक के अपने कैरियर में झेली होगी। अभिनेता पिछले दो दशकों से अधिक समय से दक्षिण भारत में दिल की धड़कन रहे हैं, लेकिन साल 2015 की फ़िल्म बाहुबली the beginning के साथ वो ग्लोबल स्टार बने। उन्होंने अपने कैरियर में कई फ्लॉप फ़िल्में दी हैं और उनकी लिस्ट काफ़ी लंबी है। एक्शन से लेकर रोमांटिक कॉमेडी तक prabhash को कई फ़िल्मों में दिखाया गया है जो दोबारा देखने लायक हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रिबेल स्टार ने कितनी शानदार फ़िल्में ठुकराई हैं? अगर नहीं तो चलिए हम आपको आज बताते हैं। ओकाडू साल 2003 की रोमांटिक एक्शन फ़िल्म जो गुणशेखर द्वारा लिखी और निर्देशित की गई थी और ये एक बड़ी हिट थी। इसके लिए आज भी महेश बाबू को याद किया जाता है, लेकिन ये जानना दिलचस्प है कि ये फ़िल्म मूल रूप से prabhash को ऑफ़र की गई थी। हालाँकि मिर्ची अभिनेता ने फ़िल्म को अस्वीकार कर दिया क्योंकि उन्हें इसका कॉन्सेप्ट थोड़ी जोखिम भरा लगा था। वृंदावनम, जो कि सबसे प्रसिद्ध और सबसे बड़े पारिवारिक मनोरंजन में से एक है, इस फ़िल्म के मेकर्स की पहली चॉइस prabhash थे, लेकिन उन्हें इसे करने से मना कर दिया था। दरअसल उस समय वो मिस्टर परफेक्ट की शूटिंग में बिजी थे। बाद में ये जूनियर एनटीआर के हाथ लगी और उन्हें इसमें काफ़ी पसंद भी किया गया। रिपोर्ट्स के अनुसार prabhash को दिल भी ऑफर हुई थी, लेकिन अभिनेता उस समय किसी और फ़िल्म में बिजी थे और इसलिए इसे अस्वीकार करना पड़ा। बाद में ये नितिन के पास आई और इससे उनके स्टारडम को काफ़ी मुनाफा भी हुआ। आर्या के लिए आज भी अल्लू अर्जुन को फैंस याद करते हैं और फ़िल्म एवरग्रीन है। ये एक बड़ी ब्लॉकबस्टर फ़िल्म थी और इसे करने का ऑफर भी सबसे पहले prabhash को हुआ था। बताया जाता है कि इसकी स्क्रिप्ट भी prabhash को ध्यान में रखकर लिखी गई थी। prabhash ने इसे करने से मना कर दिया और बाद में ये फ़िल्म अल्लू अर्जुन पर चली गई। इसने दुनिया भर में 30 करोड़ रुपए की कमाई की और हिट साबित हुई।
डॉन सीनू, रवि तेजा और श्रिया सरन स्टारर 2010 की तेलुगु एक्शन कॉमेडी फ़िल्म को छत्रपति अभिनेता prabhash के लिए लिखा गया था, लेकिन उन्हें फ़िल्म का कॉन्सेप्ट पसंद नहीं आया और उन्हें इसे ठुकरा दिया। बाद में रवि तेजा की किस्मत इस फ़िल्म से चमकी। रिपोर्ट्स के मुताबिक निर्देशक वीवी विनायक ने prabhash को नायक की कहानी सुनाई थी, लेकिन मिर्ची के साथ अपने बिजी शेड्यूल के चलते उन्हें इसे रिजेक्ट करना पड़ा। बाद में पवन कल्याण ने भी इस फ़िल्म को ठुकरा दिया था और फिर रामचरण को प्रमुख भूमिका निभाने के लिए चुना गया। फ़िल्म को लोग आज भी पसंद करते हैं और रामचरण को सराहते हैं। जिल 2015 में गोपीचंद, राशि खन्ना और कबीर दुहन सिंह की फ़िल्म prabhash को ऑफर हुई थी और उन्होंने इसे भी ठुकरा दिया था क्योंकि वो उस वक्त बाहुबली को फिल्मा रहे थे। इसे रिजेक्ट करके prabhash को ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ क्योंकि राजामौली की फ़िल्म को शायद ही कोई हाथ से जाने देता। ऊसरावल्ली 25 करोड़ के बजट में बनी इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सत्तावन करोड़ रुपए की कमाई की। उस समय बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इसमें जूनियर एनटीआर और तमन्ना भाटिया मुख्य भूमिका में थे। ये फ़िल्म भी prabhash को ऑफर की गई थी, लेकिन इसे भी करने से इनकार कर दिया। किक prabhash को कथित तौर पर रवि तेजा की फ़िल्म किक के लिए अप्रोच किया गया था, लेकिन वो इसके बारे में अपना मन नहीं बना सके और फिर रवि तेजा के पास ये फ़िल्म चली गई, जो बाद में सुपरहिट साबित हुई। सुनकर आश्चर्य होगा कि prabhash एक बार एस एस राजामौली की फ़िल्म सिम्हाद्री को भी रिजेक्ट कर चुके हैं। ये फ़िल्म भी जूनियर एनटीआर की झोली में गई और वो सुपरस्टार बन गए। राजामौली की इस फ़िल्म को करने के बाद जूनियर एनटीआर की क्रेजी फैन फॉलोइंग ज़बरदस्त तरीके से बढ़ गई थी। हालाँकि ये फ़िल्म स्क्रिप्टेड थी और पहले prabhash को ऑफर किए गए थे, लेकिन वो इसे करने से भी चूक गए। इस तरह से एक्शन से लेकर रोमांटिक कॉमेडी तक prabhash को कई फिल्मों में दिखाया गया है जो दोबारा देखने लायक है। लेकिन आप शायद ही जानते होंगे कि रेबल स्टार ने कितनी शानदार फिल्में ठुकराई और अब उन्हें इनके बारे में सोचकर पछतावा जरूर होता होगा।